असलाम लेकुम स्टुडेंट्स कैसे हैं आप सब उमीद करती हैं आप सब ठीक होंगे पहले हमने पहले लेक्चर में पोद्दे और द्रक्त की पढ़ाई की थी आज हम इसके मश्की सवालात करेंगे वर्क बूस सफ़ा नमबर 15 से लेकर 17 तक हमने काम करना है मश्की सवालात, सवालात के जवाबात लिखें जड़ किसे कहते हैं सवाल है जड़ किसे कहते हैं जवाब द्रक्त का जो हिसा जमीन के अंदर होता है इसे जड़ कहते हैं हमने ये पढ़ाई के दुरान भी पढ़ा था, द्रक्त का जो हिसा जमीन के अंदर होता है इसे क्या कहते हैं पधा जड़ के जरिये से, जमीन से क्या हासिल करता है, क्या हासिल करता है, पानी, पधा जड़ के जरिये जमीन से पानी हासिल करता है किन पोदों के तन्हें जमीन के अंदर होते हैं, किन पोदों के तन्हें जमीन के अंदर होते हैं, किन पोदों की जड़े खाई जाती हैं, गाजर, मूली, शलजम और शकरकंदी की जड़े खाई जाती हैं, किन की जड़े खाई जाती हैं, गाजर, मूली, शलजम और शकरकंद क्या कुछ पूदों के तने भी खाये जाते हैं जी हाँ जिस तरह आलू और अद्रक के तने खाये जाते हैं अब हम अगला स्वाल करेंगे स्वाल नमबर दो है इल्फास को जुम्लों में इस्तमाल करें ये इल्फास दिये हुएं इनको हमने या लिखना है फिर इनके जुम्ले बनाने है इल्फास जुम्ले खेतों किसान खेतों में काम करते हैं जड़ कुछ पोदों की जड़ें भी खाई जाती है पोदा गन्ना एक ऐसा पोदा है जिसका तना खाया जाता है जमीन ये जमीन बहुत जर्खेज है शाखें तने से शाखें निकलती है शाखें का क्या है? तने से शाखें निकलती है हफाज़त हमें वोदों की हफाज़त करनी चाहिए निमत पानी अल्ला की निमत है अगे है द्राख्त अल्ला ने द्राख्त इनसानों के लिए पैदा किये हैं अल्ला ने द्राफ्त इंसानों के लिए पैदा किये है तना गन्य के तने से शकर बनती है गन्य के तने से शकर बनती है गन्य गन्य एक ऐसा पोदा है जिसका हम तना खाते है गन्य एक ऐसा पोदा है जिसका हम तना खाते हैं हीसा, दरख्त का जो हीसा जमीन के अंदर होता है, उसे जड़ कहते हैं. स्टूरेंट्स, आपने इसे अच्छी सी राइटिंग में लिखने हैं, और अच्छे से याद करने हैं. अलाफिस.